Hey everyone, my name is Upendra Yadav और आप देख रहे हैं एजुकेशन एल्गोरिदम। तो हम लोगों ने सीक्वेंसेस ऑफ रियल नंबर्स के लेक्चर सीरीज को स्टार्ट किया था, जिसमें आज ये हमारा थर्ड लेक्चर है। तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था कि sequence क्या होती हैं, कहाँ यूज़ करते हैं, किस तरीके से यूज़ करते हैं, रेंज सेट क्या होता है किसी भी sequence का। तो ये सारी चीज़ें हम लोग लास्ट के लेक्चर्स में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो अगर आपने लास्ट का लेक्चर नहीं देखा है तो पहले आप लास्ट का लेक्चर देखिए, then इसके बाद आप फिर ये वाला लेक्चर देखिए। एंड आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि bounded sequence क्या होती है, किसी भी sequence को कैसे पता करते हैं कि ये जो sequence दी गई है वो bounded sequence है या फिर ये अनबाउंडेड sequence है। तो हम लोग विद एग्जाम्पल के साथ पढ़ेंगे। Then इसके बाद एक bounded sequence से रिलेटेड एक थ्योरम और है, तो हम लोग उस थ्योरम के स्टेटमेंट को समझेंगे। Then इसके बाद फिर उसके प्रूफ को भी समझेंगे कि उसको किस तरीके से प्रूफ किया जाता है। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग bounded sequence देखते हैं कि bounded sequence क्या होती है। तो एक बार डेफिनेशन को जल्दी से रीड कर लेते हैं। डेफिनेशन है, a sequence a n is said to be bounded if there exists a real number k such that mod of a n is less than and equal to k for all n। यहाँ पे n का मतलब सेट ऑफ नेचुरल नंबर से है। That is, a sequence is bounded if there exist real numbers small k and capital K such that small k is less than equal to a n is less than equal to capital K for all n। अब इस डेफिनेशन का मतलब क्या हुआ जो हम लोगों ने अभी रीड की है। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी sequence ए एन को हम लोग बाउंडेड तभी बोलेंगे जब वो sequence इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगी। ये कंडीशन क्या है, mod of a n is less than equal to k। तो अगर आप किसी sequence के लिए इस कंडीशन को चेक कर लेते हैं तो आप इजीली बता सकते हैं कि हमारी sequence बाउंडेड है या फिर ये अनबाउंडेड है। तो अब हमारे सामने ये प्रॉब्लम आती है कि इस कंडीशन को कैसे चेक करें। तो इस कंडीशन का मतलब ये हुआ कि अगर हमारे पास कोई एक sequence ए एन, अगर हमें कोई एक sequence दे दी जाए ए एन, तो उस sequence के जो एलिमेंट हैं उन सभी एलिमेंट पर आप मॉड अप्लाई कर दीजिए। अगर उस sequence में नेगेटिव एलिमेंट हैं तो जब आप मॉड अप्लाई करेंगे तो वो क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव हो जाएंगे। और अगर उस sequence में नेगेटिव एलिमेंट है ही नहीं है, सारे एलिमेंट पॉजिटिव हैं, तो मॉड अप्लाई करने का कोई फ़ायदा नहीं बनता। अगर आप मॉड अप्लाई करोगे तब भी वो पॉजिटिव के पॉजिटिव ही रहेंगे। तो आपने क्या किया कि सभी एलिमेंट पर मॉड अप्लाई कर दिया, मतलब मॉड ऑफ ए एन आप लोगों ने निकाल लिया। तो अगर उस sequence के सभी एलिमेंट पर मॉड अप्लाई करने के बाद अगर उस sequence के सारे एलिमेंट एक स्पेसिफिक रियल नंबर से लेस देन है, मतलब छोटे हैं, तो वो जो हमारी sequence है वो क्या हो जाएगी, एक bounded sequence हो जाएगी। इसका मतलब ये हो जाएगा कि mod of a n is less than equal to that specific number जो आपने निकाला है कि इस रियल नंबर से sequence के सारे एलिमेंट लेस देन हैं। तो एक मेथड तो आपका ये हो गया। दूसरा मेथड चेक करने का हमारे पास ये है, ये कंडीशन क्या है कि small k is less than equal to a n is less than equal to k। इस कंडीशन का मतलब क्या हुआ कि अगर हमारे पास कोई एक sequence ए एन दी गई है तो हम कोई दो रियल नंबर ऐसे फाइंड आउट करके लाएं small k and capital K, जिससे कि sequence के जो भी एलिमेंट हैं वो उन दोनों रियल नंबर्स के बीच में आ जाएं। तो अगर आप किसी sequence ए एन के लिए small k and capital K की वैल्यू फाइंड आउट कर पा रहे हैं तो आप इजीली बोल सकते हैं कि ये जो हमारी sequence है वो क्या है, एक bounded sequence है। आप इन दोनों मेथड में से किसी एक मेथड का यूज़ करके आप इजीली बता सकते हैं कि हमारी ये जो पर्टिकुलर sequence है या फिर जो गिवन sequence है वो bounded sequence है या फिर ये अनबाउंडेड sequence है। चलिए अब हम लोग एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं जिससे आपको और अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा कि किसी भी sequence को बाउंडेड और अनबाउंडेड कैसे पता करते हैं। तो हमारे पास जो फर्स्ट एग्जाम्पल है, फर्स्ट एग्जाम्पल में हम लोगों को sequence दी गई है one, one by two, one by three, one by four and so on. तो बेसिकली हमारे पास यहाँ पर sequence क्या है, a n is equal to one by n। तो अगर ये sequence बाउंडेड है तो हमारे पास पक्का एक ऐसा रियल नंबर के जरूर होगा कि mod of a n is less than equal to k हो जाए। तो अब हमको क्या करना है, वो एक ऐसा रियल नंबर ढूंढना है कि sequence के सारे एलिमेंट या फिर टर्म जो भी आप बोलें कि सारे टर्म sequence के उस पर्टिकुलर रियल नंबर से लेस देन हो जाएं। तो यहाँ पर अगर हम इस sequence के लिए k की वैल्यू अगर हम वन ले लेते हैं तो ये वाली जो कंडीशन है वो हमारी सेटिस्फाई हो जाती है। किस तरीके से देखिए, यहाँ पर हम लोगों को एलिमेंट क्या दिए गए, one, one by two, one by three, one by four, one by five, one by six and so on. तो इस sequence में कोई भी नेगेटिव एलिमेंट नहीं आ रहे, मतलब मॉड लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो अगर मॉड नहीं भी लगाते हैं तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर नेगेटिव एलिमेंट होते तो फिर हम मॉड लगा के उस एलिमेंट को पॉजिटिव कर देते, लेकिन यहाँ पर तो हमारे सारे एलिमेंट ऑलरेडी पॉजिटिव हैं। तो अब हमें एक ऐसा रियल नंबर निकालना था कि उस पर्टिकुलर रियल नंबर से इस sequence के सारे एलिमेंट लेस देन हो, मतलब छोटे हों। तो हाँ है ना हमारे पास एक पर्टिकुलर रियल नंबर, वो है वन। और आप इजीली देख भी सकते हैं कि इस sequence के जितने भी टर्म हैं वो सारे वन से छोटे हैं। चाहे इस sequence में आप n की वैल्यू वन थाउजेंड ले लीजिए, वन करोड़ ले लीजिए, आप जो मर्जी चाहें आप n की वैल्यू वो ले लीजिए, जो भी टर्म आप लेंगे वो हमेशा वन से लेस देन ही होगा। फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए आप one divided by one crore, ये भी एक इस sequence का एलिमेंट है ना, क्योंकि वन बाई एन है ना हमारे पास sequence, तो एन की वैल्यू हम लोगों ने क्या ले ली, वन करोड़, तो वन बाई वन करोड़।
अगर आप इसको देखेंगे तो ये वन से लेस देन है ना, तो चाहे आप n की वैल्यू कुछ भी चूज कर लीजिए, जो आपकी मर्जी हो, हर n की वैल्यू के लिए ये जो हमारी गिवन sequence है वो हमेशा वन से लेस देन रहेगी या फिर इक्वल टू होगी, क्योंकि हमारे पास जो लार्जेस्ट एलिमेंट है इस sequence में वो क्या है, वन है ना। तो हमारे पास एक ऐसा रियल नंबर मिल गया या हमारे पास एक ऐसा रियल नंबर आ गया कि उस रियल नंबर से इस sequence के सारे एलिमेंट लेस देन हैं और वो रियल नंबर है वन। इसका मतलब mod of one by n, हमारी sequence है वन बाई एन, तो mod of one by n is less than equal to one. तो ये कंडीशन हमारी सेटिस्फाई हो गई। तो मैंने आपको अभी क्या बताया था कि अगर आप किसी sequence के लिए ये कंडीशन या फिर ये कंडीशन, इन दोनों में से किसी एक कंडीशन को सेटिस्फाई करा देते हैं तो वो जो हमारी sequence है वो क्या हो जाती है, bounded sequence. तो यहाँ पर हम लोगों ने इस वाली कंडीशन को सेटिस्फाई करा दिया, तो इस वजह से ये जो हमारी sequence है वो क्या है, एक बाउंडेड sequence है। और अगर आप इस sequence को इस कंडीशन की हेल्प से भी चेक करना चाहें तो आप इस कंडीशन से भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या चाहिए, स्मॉल के की वैल्यू और कैपिटल के की वैल्यू। इसका मतलब हमें दो रियल नंबर ऐसे चाहिए कि किसी भी sequence के स्मॉल के जो हमारा रियल नंबर होगा उससे बड़े एलिमेंट हो और कैपिटल के जो हमारा रियल नंबर होगा उससे छोटे एलिमेंट हो। तो इस sequence के लिए जो स्मॉल के की वैल्यू होगी वो क्या होगी, जीरो, एंड कैपिटल के की वैल्यू क्या होगी, वन, क्योंकि इसके जो एलिमेंट हैं वो जीरो से ग्रेटर देन है और वन से लेस देन है। तो हमें स्मॉल के की वैल्यू भी मिल गई और कैपिटल के की वैल्यू मिल गई। So this given sequence is a bounded sequence. Next अब हमारे पास सेकंड एग्जांपल भी है। सेकंड एग्जांपल में हम लोगों को जो sequence दी गई है वो है a n is equal to minus one की पावर एन। तो हम लोगों को इसे चेक करना है कि ये बाउंडेड है या फिर ये अनबाउंडेड है। तो आप इसी तरीके से जैसे मैंने आपको ये वाला एग्जाम्पल समझाया था ना, उसी तरीके से आप इस एग्जाम्पल को भी चेक कर सकते हैं। आपको बस क्या करना है, या तो आप ये कंडीशन सेटिस्फाई करा दीजिए या फिर आप इस कंडीशन को सेटिस्फाई करा दीजिए। तो आप इजीली चेक कर सकते हैं कि ये sequence बाउंडेड है या फिर ये अनबाउंडेड है, और आप बता भी सकते हैं। चलिए देखिए इस sequence में जो एलिमेंट आ रहे हैं वो किस टाइप के आ रहे हैं। सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं। तो sequence में एलिमेंट है one minus one one minus one one minus one, इसी तरीके से एलिमेंट आ रहे हैं, क्योंकि जब आप n की वैल्यू यहाँ पर ऑड लोगे तो आपको हमेशा n की वैल्यू ऑड लेने पे आपको माइनस वन मिलेगा, और जैसे जैसे आप n की वैल्यू इवन लोगे तो उस टाइम आपको n A N की वैल्यू क्या मिल जाएगी, वन मिल जाएगी। तो यहाँ से आप इजीली बता सकते हैं कि ये जो sequence है वो एक bounded sequence है, क्योंकि स्मॉल के की वैल्यू यहाँ पर क्या होगी, minus one, and capital K की वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव वन। तो आपने इस sequence के लिए दो रियल नंबर ऐसे फाइंड आउट कर लिए कि sequence के सारे एलिमेंट उन दोनों रियल नंबर्स के बीच आ रहे हैं। तो इस वजह से ये जो sequence है वो क्या है, एक बाउंडेड sequence है। तो अभी हम लोगों ने इस कंडीशन का यूज़ किया, आप इस कंडीशन का भी यूज़ कर सकते हैं। आप लोगों को बस क्या करना है, sequence के ऊपर मॉड अप्लाई करना है। तो जब हम मॉड अप्लाई करेंगे तो जो नेगेटिव वन वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, पॉजिटिव वन। इसका मतलब sequence क्या हो जाएगी, one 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 and so on. तो यहाँ पर भी जो हमारा के की वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, one, that is mod of a n is less than equal to k। तो ये जो हमारी गिवन sequence है वो क्या है, एक bounded sequence है। Then इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट एग्जांपल है, the sequence defined by a n is equal to n square is bounded below but not bounded above. देखिए, अगर आप किसी sequence ए एन के लिए स्मॉल के की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं और कैपिटल के की वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर पाते हैं तो उस टाइप की sequence को हम लोग बोलते हैं कि बाउंडेड बिलो sequence. और अगर आप किसी sequence के लिए कैपिटल के की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं लेकिन स्मॉल के की वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर पाते हैं तो उस टाइप की sequence को बोलते हैं बाउंडेड एबव sequence. तो अगर कोई sequence बाउंडेड बिलो भी हो और बाउंडेड एबव भी हो तभी उस sequence को बोलते हैं कि ये जो गिवन sequence है वो एक बाउंडेड sequence है। और अगर कोई sequence बाउंडेड बिलो है या फिर बाउंडेड एबव है तो उस sequence को हम लोग बाउंडेड sequence नहीं बोलेंगे। मतलब अगर कोई एक sequence एक तरफ से अनबाउंडेड है तो फिर वो हमारे लिए अनबाउंडेड sequence होगी, ना कि वो बाउंडेड sequence हो। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो हमें sequence दी गई है a n is equal to n square. सबसे पहले एलिमेंट देखते हैं कि एलिमेंट किस टाइप के आ रहे हैं। इस sequence में जो एलिमेंट आ रहे हैं वो है first element one, second element four, third element nine. मतलब किस तरीके से आ रहे हैं, one four nine sixteen and so on. तो इजीली आप देख सकते हैं कि इस sequence के जो एलिमेंट हैं वो वन से तो ग्रेटर देन है। आपको स्मॉल के की वैल्यू तो मिल गई, लेकिन यहाँ पर आप कैपिटल के की वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर पाओगे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपने मुझसे ये कहा कि यहाँ पर कैपिटल के की वैल्यू हमारी ट्वेंटी आ रही है, तो मैं आपको आपके रियल नंबर से इस sequence का ऐसा एलिमेंट या फिर टर्म फाइंड आउट करके दे दूंगा कि वो जो आप मुझे रियल नंबर बता रहे हो उस रियल नंबर से इस sequence का एलिमेंट ग्रेटर देन होगा। जैसे आपने मुझे बीस बताया तो मैं बता सकता हूँ ना कि इसका इस sequence का जो फिफ्थ एलिमेंट है वो है ट्वेंटी फाइव। तो आपके रियल नंबर से ये जो sequence का एलिमेंट है वो ग्रेटर देन है। तो आप कोई सा भी रियल नंबर फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं जिससे इस sequence के सारे एलिमेंट लेस देन हो जाएं। तो इस वजह से ये जो sequence है वो क्या है, बाउंडेड बिलो है, क्योंकि हमने छोटा एक ऐसा नंबर फाइंड आउट कर लिया है मतलब वन, जिससे sequence के सारे एलिमेंट क्या है, ग्रेटर देन है, लेकिन कैपिटल के की वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर पाए। इस वजह से ये जो गिवन sequence है वो क्या है, एक बाउंडेड बिलो sequence है बट बाउंडेड एबव नहीं है। सो बेसिकली ये एक अनबाउंडेड sequence है। लेकिन अब यहाँ पर तो बहुत छोटी छोटी sequence दी गई हैं जिनको आप इजीली देख के बता सकते हैं कि ये बाउंडेड है या फिर ये अनबाउंडेड हैं। लेकिन हो सकता है कि आपको आगे चल के इस टाइप की sequence दिखें कि वो देखने में बहुत ही भयंकर हों या फिर अजीब टाइप के हों।
तो आप उनके सारे एलिमेंट थोड़े नहीं निकालेंगे कि हाँ साहब हम चलो ये सारे एलिमेंट निकाल रहे हैं, उसके बाद हम बताएंगे कि ये जो sequence है वो बाउंडेड है या फिर ये अनबाउंडेड है। तो हो सकता है कि वो आपके लिए इम्पॉसिबल हो। तो बाउंडेड और अनबाउंडेड चेक करने के कुछ मेथड भी होते हैं। ये तो सिंपल से मेथड हैं, मतलब ये एक तरीके से जनरल तरीका है कि किस तरीके से पता करते हैं कि ये बाउंडेड है या फिर ये अनबाउंडेड है। लेकिन अगर आपको sequence थोड़ी भयंकर टाइप दे दी जाए, दिखने में बहुत भयंकर हो या फिर बहुत बड़ी हो, तो उसको कैसे चेक करेंगे? तो उस टाइप की sequence को चेक करने के लिए भी हमारे पास अलग मेथड है। तो जैसे जैसे हम लोग आगे लेक्चर्स में बढ़ते जाएंगे तो वैसे वैसे मैं आपको बताऊंगा कि जो और टाइप की sequence होती हैं जो थोड़े दिखने में भयंकर होती हैं उनको कैसे चेक करते हैं कि ये बाउंडेड हैं या फिर ये अनबाउंडेड हैं। आगे के जो भी एग्जाम्पल्स होंगे ना हम लोग उनमें डिस्कशन करेंगे, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपके लिए कुछ और भी एग्जाम्पल दिए हैं। जैसे हमारे पास जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो ये है कि a n is equal to minus n square. हमारे पास sequence क्या है, a n is equal to minus n square. तो आप अब आप इजीली बता सकते हैं कि ये जो sequence है वो बाउंडेड एबव sequence है लेकिन बाउंडेड बिलो नहीं है। ये जो sequence है वो बाउंडेड एबव कैसे है, क्योंकि हमारे पास एक रियल नंबर ऐसा है ना जिससे इस sequence के सारे एलिमेंट उस रियल नंबर से लेस देन है। वो जो रियल नंबर है वो है ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पर आप n की वैल्यू चाहे कुछ भी चूज कर लीजिए, one two three four five one thousand one crore, आप कुछ भी चूज कर लीजिए, वो जो आपको वैल्यू मिलेगी वो हमेशा क्या मिलेगी, नेगेटिव मिलेगी। तो नेगेटिव वैल्यू ज़ीरो से तो हमेशा लेस देन होती है। तो ये जो sequence है वो हर अपनी n की वैल्यू के लिए ज़ीरो से लेस देन होगी। इस वजह से ये जो sequence है वो क्या है, बाउंडेड एबव है लेकिन बाउंडेड बिलो नहीं है, क्योंकि आप मुझे कोई भी एक ऐसा रियल नंबर नहीं बता सकते हैं जिस रियल नंबर से इस sequence के सारे एलिमेंट ग्रेटर देन हों, क्योंकि आप फाइंड आउट कर ही नहीं पाओगे। आप नेगेटिव में आप कुछ भी वैल्यू बता दीजिए, मैं आपको पक्का एक एक ना एक ऐसा इस sequence का एलिमेंट फाइंड आउट करके दे दूंगा कि वो जो आपने मुझे रियल नंबर बताया है उससे लेस देन होगा। तो इस वजह से ये जो sequence हमें दी गई है वो क्या है, बाउंडेड एबव तो है लेकिन बाउंडेड बिलो नहीं है। नेक्स्ट एग्जांपल हमारे पास ये है, sequence दी गई है माइनस वन की पावर एन इंटू एन। अब ये जो sequence है ये ना तो बाउंडेड एबव है और ना ही ये बाउंडेड बिलो है। इस sequence के लिए ना तो आप स्मॉल के की वैल्यू फाइंड आउट कर पाओगे और ना ही कैपिटल के की वैल्यू फाइंड आउट कर पाओगे, क्योंकि इस sequence के जब आप एलिमेंट निकालोगे तो आपको पॉजिटिव भी मिलेंगे और नेगेटिव भी मिलेंगे। तो इस वजह से ये जो हमें गिवन sequence है वो क्या है, एक अनबाउंडेड sequence है। तो यहाँ पर जितने भी पॉसिबल टाइप के एग्जाम्पल हो सकते थे मैंने आपको यहाँ पर बताया कि bounded above, bounded below, unbounded, bounded कैसे चेक करते हैं। आपको इन चार पांच एग्जाम्पल की हेल्प से अच्छे से समझ आ गया होगा कि किसी भी sequence को bounded, unbounded, bounded below, bounded above कैसे चेक करते हैं। ठीक है, फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो किसी sequence को समझने में या फिर किसी sequence की बाउंडेडनेस चेक करने में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।
नेक्स्ट, अब हमारे पास एक मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम है। तो इस इंपॉर्टेंट थ्योरम को समझने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। वो बात ये है कि इस पूरी लेक्चर सीरीज़ के अंदर या फिर किसी भी वीडियो में अगर हम कोई थ्योरम पढ़ते हैं और उसका प्रूफ पढ़ते हैं तो आपको ये बात ज़रूर ध्यान रखनी है कि उस थ्योरम के स्टेटमेंट को आप बिल्कुल ना भूलें। आप प्रूफ को भूल जाएं कोई दिक्कत नहीं है, आपको प्रूफ नहीं आ रहा तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन थ्योरम का जो स्टेटमेंट है वो आपको बिल्कुल याद रहना चाहिए। अगर आप वो भूल जाओगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। प्रूफ सभी लोग भूल जाते हैं, मुझे भी कई सारे ऐसे प्रूफ हैं जो नहीं आते हैं, लेकिन जो स्टेटमेंट है, जितनी भी थ्योरम है उनका जो स्टेटमेंट होता है वो मुझे हमेशा याद रहता है। तो आप कोशिश कीजिए कि जो भी थ्योरम आप लोग पढ़ेंगे उस थ्योरम के स्टेटमेंट को आप बिल्कुल ना भूलें। आप प्रूफ भूल जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप प्रूफ नहीं कर पाएंगे तब भी जो आपको क्वेश्चंस दिया जाएगा, चाहे वो iit jam का हो, N B H M का हो, TIFR का हो, आप क्वेश्चंस को ईजिली अटेम्प्ट कर लेंगे अगर आपको स्टेटमेंट ध्यान होगा तभी। अगर आपको स्टेटमेंट ही नहीं ध्यान होगा तो फिर तो कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लें। तो आप कोशिश कीजिए कि जितनी भी थ्योरम हम लोग पढ़ें या फिर उनके प्रूफ पढ़ें, आपको थ्योरम का स्टेटमेंट ज़रूर याद होना चाहिए। आप एक काम कर सकते हैं कि आपको जितनी भी थ्योरम देखने को मिले, चाहे वो इस लेक्चर सीरीज़ में हो या फिर कोई दूसरी लेक्चर सीरीज़ हो, तो जितनी भी थ्योरम आपको देखने को मिले आप उन सभी थ्योरम को एक पेज पे लिख लीजिए और टाइम टू टाइम उनको रिवाइज करते रहिए। आपको बस क्या करना है, थ्योरम के स्टेटमेंट को ही तो याद रखना है। तो अगर आप उन थ्योरम के स्टेटमेंट को तीन चार बार पढ़ोगे तो आपको वैसे भी याद हो जाएंगे, फिर आप उन्हें भूल ही नहीं सकते हो। और जब कभी भी आप फालतू बैठे हों और टाइम मिले तो आप उन थ्योरम को एक बार रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। तो अब हम लोग इस थ्योरम को देखते हैं। ये जो थ्योरम है वो हमारी इस लेक्चर सीरीज़ की फर्स्ट थ्योरम है। इसी तरीके से हम लोग आगे थ्योरम और उनके प्रूफ भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले थ्योरम, इस थ्योरम का स्टेटमेंट को रीड करते हैं। तो स्टेटमेंट है every convergent sequence is a bounded sequence. इसका मतलब क्या हुआ कि जितनी भी कन्वर्जेंट sequence होती हैं वो बाउंडेड sequence होती हैं। इस थ्योरम के स्टेटमेंट को याद रखिए, आगे हम लोग इस थ्योरम के स्टेटमेंट को यूज़ करेंगे। तो अब हम लोग प्रूफ देख लेते हैं कि इस थ्योरम का प्रूफ कैसे करेंगे। तो चलिए प्रूफ देखते हैं। Let A n be a sequence which converges to L. अगर हमारे पास एक कन्वर्जेंट sequence है तो उसकी लिमिट भी होगी। तो यहाँ पर हम मान के चल रहे हैं कि हमारे पास एक sequence है जो क्या है, एक कन्वर्जेंट है, जो कहाँ कन्वर्ज कर रही है, एल। एल यहाँ पर हमारा कोई भी एक रियल नंबर हो सकता है। तो ए एन हमारे पास एक sequence है जो कन्वर्ज कर रही है एल पर। अब हम लोगों को प्रूफ क्या करना है, प्रूफ ये करना है कि अगर ये जो sequence ए एन है अगर वो एल पे कन्वर्ज कर रही है तो फिर पक्का ये bounded sequence होगी। मतलब हम पक्का ऐसे दो रियल नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं स्मॉल के एंड कैपिटल के, कि ये जो sequence है वो उन दोनों रियल नंबर्स के बीच में आ जाए। तो चलिए देखते हैं कि उन दोनों रियल नंबर्स को कैसे फाइंड आउट करेंगे।
Now let us assume that epsilon is equal to one. यहाँ पर हम लोगों ने एप्सिलॉन की वैल्यू को वन लिया है। तो अगर sequence ए एन एल पर कन्वर्ज कर रही है तो यहाँ से हम लोग ये इम्प्लाई कर सकते हैं ना कि there exist a positive integer m such that mod of a n minus l is less than epsilon. और एप्सिलॉन की वैल्यू क्या है, यहाँ पर हम लोगों ने वन ऑलरेडी चूज कर रखी है, that is mod of a n minus l is less than one for all n is greater than equal to m। तो जब हम इस मॉड को ओपन करेंगे तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि L minus one is less than a n is less than L plus one. ये तो बेसिक सी मैथ है ना, आप इसको ऑलरेडी समझ सकते हैं कि जब हम इस मॉड को ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद हम लोगों को मिलेगा L minus one is less than a n is less than L plus one for all n is greater than equal to m। लेकिन अब आप यहाँ पर ये बिल्कुल नहीं बोल सकते कि लीजिए भैया स्मॉल के की वैल्यू ये गई और कैपिटल के की वैल्यू ये गई और हमारा प्रूफ डन हो गया। ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पर हम इस प्रूफ को नहीं छोड़ सकते क्योंकि ये इनकम्प्लीट है अभी, क्योंकि यहाँ पर जो हम प्रूफ कर रहे हैं वो epsilon is equal to one को लेके प्रूफ कर रहे हैं, लेकिन हमारा जो भी प्रूफ है वो तो सभी एप्सिलॉन के लिए ट्रू होना चाहिए, चाहे हम एप्सिलॉन की वैल्यू वन लें, टू लें या फिर कुछ भी लें, zero point zero one, zero point zero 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 one, कुछ भी ले सकते हैं ना एप्सिलॉन की वैल्यू। एप्सिलॉन की वैल्यू जितनी चाहें उतनी छोटी से छोटी ले सकते हैं। तो उस छोटी से छोटी एप्सिलॉन की वैल्यू के लिए भी हमारा प्रूफ ट्रू होना चाहिए। तो यहाँ पर तो हम लोगों ने पर्टिकुलर एप्सिलॉन की वैल्यू ले ली ना कि epsilon is equal to one, इस वजह से यहाँ पर हम इस प्रूफ इस प्रूफ को अभी नहीं छोड़ सकते हैं, ये प्रूफ अभी इनकम्प्लीट है। प्रूफ को कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट कैसे करेंगे आइए देखते हैं। हम लोगों ने क्या किया कि स्मॉल के रियल नंबर को इस तरीके से चूज किया कि minimum of a one, a two, a three, a m minus one and L minus one, इनका जो मिनिमम है ना उसको हम लोगों ने माना स्मॉल के, और कैपिटल के किसको माना कि maximum of a one, a two, a three and so on a m minus one and L plus one. तो इनका जो मैक्सिमम है वो हम लोगों ने माना कैपिटल के। यहाँ पर ये सोच रहे होंगे कि ये m कहाँ से आ गया, मैं बताता हूँ आपको m कहाँ से आ गया। अगर ये जो हमारी sequence है हम लोग उसको क्या मान के चल रहे थे कि ये जो sequence है वो कन्वर्जेंट है और जो L पर कन्वर्ज कर रही है। तो हम लोगों ने अभी पीछे क्या लिखा था कि mod of a n minus L is less than epsilon for all n is greater than equal to m। अगर वो कन्वर्जेंट है तो फिर इस कंडीशन को जरूर होल्ड कर रहा होगा। क्या कंडीशन, ये जो मैंने अभी आपको बताई कि mod of a n minus L is less than epsilon for all n is greater than equal to m। हाँ, जो हम m की वैल्यू चूज करेंगे वही वैल्यू हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे। तो a one, a two, a three and so on a m minus one and L minus one का अगर हम मिनिमम लेंगे तो वो हमारा हो जाएगा small k, and a one, a two, a three and so on a m minus one and L plus one का जब हम मैक्सिमम लेंगे तो वो हमारा होगा कैपिटल के। तो हम लोगों को स्मॉल के भी मिल गया और कैपिटल के भी मिल गया। तो हम लोगों को ये कंडीशन मिल गई, और जब ये कंडीशन मिल जाती है तो हम लोग क्या बोल देते हैं कि sequence क्या है हमारी, एक bounded sequence है, that is a n is a bounded sequence. तो यहाँ पर ये हमारा अब आके प्रूफ डन होता है।
तो स्टेटमेंट क्या था कि every convergent sequence is a bounded sequence. तो आपको स्टेटमेंट बिल्कुल ध्यान रखना है। अगर एक बार को आपको प्रूफ नहीं भी समझ आया हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप प्रूफ भूल जाओ कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको स्टेटमेंट बिल्कुल ध्यान रखना है। लेकिन अब आप यहाँ पर शुरू से पढ़ रहे हैं तो आप समझने की कोशिश कीजिए कि आपको प्रूफ समझ में आए, और अगर नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर भी कोशिश करूँगा कि आपको समझ आ जाए। नेक्स्ट, अब हमारे पास एक रिमार्क भी है तो उस रिमार्क को भी देख लेते हैं। The converse of the above theorem does not hold, कि अभी अभी जो हम लोगों ने थ्योरम पढ़ी कि every convergent sequence is a bounded sequence, इस थ्योरम का जो कन्वर्स स्टेटमेंट है वो होल्ड नहीं होता है, इन जनरल ट्रू नहीं होता है कि अगर आपके पास कोई एक bounded sequence है तो वो कन्वर्जेंट हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। एक एग्जांपल से समझते हैं, जैसे हम लोग एक bounded sequence लेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि वो कन्वर्जेंट sequence नहीं होगी, लेकिन अगर कोई एक कन्वर्जेंट sequence है तो वो बाउंडेड ज़रूर होगी, और इस थ्योरम का जो कन्वर्स है वो ट्रू नहीं होता है, आपको ये ध्यान रखना है। तो एग्जाम्पल ये है, हमारे पास एक sequence है a n is equal to minus one की पावर एन, तो एलिमेंट किस टाइप के आ रहे होंगे, one minus one one minus one one minus one, इस टाइप के एलिमेंट आ रहे होंगे। तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको यही एग्जाम्पल लेके दिखाया था ना कि ये जो एग्जाम्पल है, ये जो sequence है a n is equal to minus one की पावर एन, ये एक bounded sequence है, लेकिन ये जो sequence है वो कन्वर्जेंट sequence नहीं है। कन्वर्जेंट sequence क्यों नहीं है? क्योंकि इस sequence के पास दो दो लिमिट पॉइंट हैं, और अगर किसी sequence के पास दो दो लिमिट पॉइंट होते हैं तो वो कन्वर्जेंट sequence नहीं होती है, क्योंकि अगर कन्वर्जेंट है तो फिर यूनिक लिमिट पॉइंट होना चाहिए, और इसके पास यूनिक है नहीं है, इसका मतलब ये कन्वर्जेंट नहीं है। अभी आप परेशान मत होइए, आगे हम कन्वर्जेंट sequence क्या होती हैं और कन्वर्जेंट sequence कैसे चेक करते हैं कि ये जो गिवन sequence है वो कन्वर्जेंट है, डाइवर्जेंट है या फिर ऑसिलेटरी है, ये हम लोग आगे के लेक्चर्स में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ये जो sequence है वो बाउंडेड तो है लेकिन कन्वर्जेंट नहीं है। तो इसी वजह से मैंने आपको बताया था कि इस थ्योरम का, या जो अभी हम लोगों ने थ्योरम पढ़ी उसका जो कन्वर्स स्टेटमेंट है वो इन जनरल ट्रू नहीं है, तो आप ये ध्यान रखना। तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने bounded sequence और उससे रिलेटेड एक थ्योरम है उसको डिस्कशन किया। तो आज का लेक्चर हम लोग यहीं फिनिश करते हैं। Then इसके बाद हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ने वाले हैं कि मोनोटोनिक sequence क्या होती है, कैसे पता करते हैं कि अगर कोई एक sequence है वो monotonically increasing, monotonically decreasing sequence है। तो ये हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में विद एग्जाम्पल के साथ बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे। एंड अगर आपको आज का लेक्चर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिए और साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, जिससे आपके साथ साथ आपके दोस्तों का भी बेनिफिट हो जाएगा। और अगर आपको इस पूरी लेक्चर सीरीज़ में या आज के लेक्चर में किसी चीज़ को समझने में प्रॉब्लम हुई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जितना जल्दी हो सकेगा उतना जल्दी मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा।
और अगर आप इसी तरीके के और वीडियो चाहते हैं और लेक्चर चाहते हैं, इसी तरीके के कोर्सेज और चाहते हैं, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कीजिए, जिससे आपके और हमारे बीच की जो कनेक्टिविटी है वो बहुत ही अच्छी बनी रहेगी। तो आप सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Take care, bye bye.